शासनेश परमात्मा प्रभु महावीर के पावन से चरणों में कोटिशः वंदना। परम श्रद्धेय गुरुदेव श्री के पावन से चरणों में अनंत अनंत वंदना। वीर निर्वाण के पावन पर्व दीपावली के अवसर पर जो भगवान महावीर स्वामी की अंतिम देशना उत्तराध्ययन सूत्र की वाचना का लाभ हम सभी लेते हैं, उसी वाचना लाभ में हम प्रवेश करते हैं। परमात्मा की यह अंतिम देशना हम सबके लिए अनमोल थाती है। यह हमारी अमूल्य धरोहर है, यह अमूल्य संपदा है। पता नहीं कितने कितने भव्य जीवों ने इसके सहारे मुक्ति के पथ पर अपने कदम बढ़ाए हैं और कितने कितने जीव आगे भी कदम बढ़ाएंगे। वर्तमान में भी कितने जीव इससे अपना जीवन संवार रहे हैं। ऐसी ये महान देशना प्रभु की है, जिसमें हमने छह अध्ययनों का भाव पूर्व में श्रवण कर लिया है। आज हम सातवें अध्ययन से आगे क्या है उसे मूल पाठ सहित थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करते हैं। सातवां जो अध्ययन है उत्तराध्ययन सूत्र का, वो है एलकीय या उरभ्रीय। इस एलकीय अध्ययन में इसका जो एलक नाम पड़ा है वो पड़ा है बकरी या भेड़ के बच्चे के नाम से। जो बकरी, बकरी का या जो भेड़ का जो मेमना होता है, जो बच्चा होता है छोटा, उसको एलक कहते हैं। तो इस अध्ययन की भूमिका में एक उदाहरण आता है, एक दृष्टांत आता है। दृष्टांत ये है कि एक व्यक्ति के घर पर एक गाय और एक बकरी ने एक साथ बच्चों को जन्म दिया। तो गाय का जो बछड़ा है, जो वत्स है, और बकरी का जो बच्चा है, एलक है, जो मेमना है, इन दोनों को वो जो घर का मालिक है वो इनको पालना पोसना, इनको बड़ा करने के लिए जो भी होता है वो करने लगा।
पर जो गाय का बछड़ा है वो एक भेदभाव देखता था मालिक के द्वारा। वो ये था कि गाय दूध देती थी, गाय और भी बहुत सारे कामों में, मतलब कि गाय के एक अकेले दूध मात्र से ही कितनी सारी चीज़ों का उत्पादन हो जाता है। दही है, मक्खन है, मलाई है, घी है, इसके अलावा कुछ मिठाइयाँ हैं, वो भी उन्हीं चीज़ों से निर्मित की जा सकती हैं। तो गाय इतना काम आती है और बकरी और उसके बच्चे किसी, मतलब ठीक है, यदि कई बार होता है कि कुछ लोग गाय बकरी का दूध भी ले लेते हैं, परंतु कितना? गाय के सामने तो गाय की बराबरी तो नहीं हो सकती ना। खैर वहां तो बकरी का कोई दूध निकालने का भी काम नहीं था, दूध तो केवल गाय का निकाला जाता था। तो बछड़ा क्या देखता था कि मालिक जो है माँ बेटे को तो बढ़िया बढ़िया घास लाकर खिलाता है, हरी हरी कोमल कोमल पत्तियां लाकर खिलाता है, और गाय के सामने घर में जो भी रखा होता है स्टोर में भूसा, रूखा सूखा घास, वो डाल देता है। तो जो बछड़ा है उसके मन में बड़ा रोष पैदा होता है, बड़ा ईर्ष्या जगती है कि देखो माँ तो दूध देती, माँ मालिक कितने काम आती, और ये माँ को छोड़ के और ये दोनों माँ बेटे, ये बकरी और बकरी के बच्चे को, मेमने को, इन दोनों को इतना खिलाता पिलाता है। ये दोनों किसी काम के लिए निकम्मे हैं और फिर भी इनको इतना खिलाया जाता है, इतना इनका ध्यान रखा जाता है। मेरी माँ दूध देती है, इतना सब कुछ ध्यान रखती है, इसके पूरे परिवार को पालती पोसती है, और माँ की तरफ इसका कोई ध्यान ही नहीं, बस घास डाल देता है हमारे सामने रूखा सूखा, कभी हमें हरी घास नहीं देता। तो वो बार बार अपनी माँ से कहता है कि माँ देखो ना मालिक कितना भेदभाव करता है। तो जो गाय है वो कहती है अरे कोई बात नहीं बेटा, ये तो खेल है, तो देखता रहे आगे क्या होने वाला है। और हुआ भी ऐसा ही एक दिन, एक दिन घर में कोई मेहमान आ गए। अब क्योंकि वो खिला खिला कर उसने दूध पी पी कर वो अपनी माँ का सारा दूध पीता था, बकरी का बच्चा वो मेमना जिसको एलक कहते हैं। अब माँ का दूध सारा मिलता है, ऊपर से मालिक के द्वारा बढ़िया बढ़िया घास मिलती है खाने को, तो खूब मोटा ताजा हो रखा है, खूब शरीर में खूब चर्बी जमी हुई है। तो जैसे घर में मेहमान आए, कोई शायद उत्सव का या प्रोग्राम होगा, कोई कार्यक्रम होगा घर में, मालिक ने लिया और बकरी के बच्चे को पकड़ा, मेमने को, और ले गया उसे और गले पर उसके छुरी फेर दी, उसको मार दिया। बछड़े ने बकरे के बच्चे को मारते हुए देखा, वो बड़ा भयभीत हुआ, बड़ा डर गया वो भयंकर तरीके से, और भागता हुआ माँ के पास गया, गाय के पास, और कहा माँ बचाओ बचाओ। करे क्या हो गया? करे वो मालिक ने, करे इतना प्रेम करता था जिससे, जितने जिससे इतना लाड़ लड़ाता था, उस बकरे के वो जो बच्चा है उसके मार दिया उसको। करे तू क्यों डरता है? करे मालिक, करे ये जो बकरी के बच्चे को जिसे वो इतना प्रेम करता है उसे मार दिया, तो वो तो हमारा पता नहीं क्या करेगा रूखा सूखा खाने वालों का। करे बेटा हमने रूखा सूखा खाया है इसलिए हमें कुछ नहीं होगा, फिक्र मत कर।
जो खाते हैं ऐसे और चर्बी चढ़ाते हैं वही मारे जाते हैं। हमें क्या है, हम तो रूखा सूखा खाएंगे और आराम से जिएंगे, आराम से रहेंगे। ये बात परमात्मा यहाँ पर इस अध्ययन के माध्यम से कह रहे हैं कि मानव जीवन में कुछ लोग आते हैं जो बकरी के बच्चे की तरफ केवल और विषय वासनाओं का ही सेवन करते हैं, जिनका ध्यान केवल और केवल संसार की वृद्धि पर होता है। उन्हीं की तरफ इशारा करते हुए परमात्मा कहते हैं कि ये लोग उन रा, उस राजा की तरह हैं जो अपने जीवन को केवल एक आम के फल के लिए दांव पर लगा देते हैं। बीमार पड़ गया था तो वैद्य ने कहा था कि आम मत खाना, पर आम का लालची इतना, लोभी इतना कि भैया आम के मौसम में गया और आम एक आम, बस एक आम से क्या होता है, और खाया और मर गया। परमात्मा कहते हैं कि ये बकरी के बच्चा और ये जो ये राजा है, इनमें कोई फर्क नहीं है। साथ ही वो कहते हैं कि तीन वणिक हैं जो व्यापार के लिए गए, जिसमें से एक ने लाभ कमाया, एक ने कोई ना हानि कमाई और ना लाभ कमाया, वो जैसा गया था वैसा लौट कर आ गया, बस मूल पूंजी बचा कर आ गया। और एक व्यक्ति है जो जाता है पर मूल पूंजी तो उसने लाभ तो कमाना क्या, वो मूल भी गंवा कर आ जाता है। ऐसे ही कुछ जीव होते हैं संसार में, हम मनुष्यों के बीच में भी, हम सबकी भी हालात ऐसी है। कुछ ऐसे हैं जो सदकर्मों का लाभ कमाते हैं, मुक्ति का अर्जन करते हैं और इस जीवन का लाभ उठाकर मुक्त हो जाते हैं, या फिर उच्च देवलोकों में जाकर वहां का सुख भोग कर पुनः आर्य कुलों में जन्म लेते हैं और मुक्ति के मार्ग पर आगे बढ़ जाते हैं। कुछ जीव होते हैं जो बेचारे जाते हैं पर का लाभ नहीं उठा पाते, पर हानि भी नहीं होने देते। ये वो लोग हैं जो आते हैं मनुष्य के चोले में, परंतु यहाँ न सदकर्मों की पूंजी कमाते न दुष्कर्मों की, पुनः मनुष्य गतियों की ओर चले जाते हैं। पर कुछ लोग होते हैं बेचारे दुर्भाग्यशाली जो पाप की गठरी कमाते हैं, पूरे तरीके से खजाना भर लेते हैं अपना दुष्कर्मों से, फिर नरक और तिर्यंच गतियों की तरफ बढ़कर वहीं अपनी दुर्गति करवाते हैं। तो परमात्मा ने इस ऐलिकीय अध्ययन के माध्यम से मनुष्य को इन चीजों की समझ देते हुए, कुछ दृष्टांतों के माध्यम से समझाते हुए विषय वासनाओं से परे हटकर अपने स्वभाव में आने का न्योता दिया है, आमंत्रण दिया है कि अपने स्वभाव में आइए, अपने धर्म में आइए, अपने आत्मा की तरफ कदम बढ़ाइए। तो हम पहले दो पंक्तियां हिंदी में और उसके बाद इसका मूल पाठ लेंगे।